Jagat News 24 में आपका स्वागत है। राजधानी दिल्ली के किराड़ी विधानसभा में जलजमाव के कारण नाले बंद हो चुके थे और नालों को खुलवाने के लिए कर्मचारी आए थे। साफ सफाई करने के लिए सफाई करने के बाद नाले के ढक्कन को खुला छोड़ दिया था, जिसके कारण एक बच्चा उसी नाले में गिर गया और घायल हो गया। उसके बाद उसी नाले में गाय भी गिर गई और उसकी मौत हो गई। छत्तीस घंटे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी कर्मचारी उस गाय को उठाने नहीं आया। स्थानीय लोगों ने कई बार एमसीडी को कंप्लेंट की, सौ नंबर पर भी कंप्लेंट की, लेकिन ना तो दिल्ली पुलिस आई और ना एमसीडी का कोई कर्मचारी पहुंचा, जबकि स्थानीय लोग पहले ही गंदे पानी की बदबू के कारण परेशान है और कब गाय के मरने के बाद इसकी बदबू से परेशान है। स्थानीय लोगों ने बीजेपी पार्षद सहित पदाधिकारियों के साथ एमसीडी के कर्मचारियों को जिम्मेदार ठहराया और कहा, सबसे बड़ी जिम्मेदारी बीजेपी के पार्षद और उनके नेताओं की है। अब देखना यह है कि इस गाय को उठाने के लिए कर्मचारी कब आते हैं और कब तक स्थानीय लोग इसकी बदबू से परेशान रहेंगे। विधानसभा में जलजमाव के कारण नाले बंद हो चुके थे और नालों को खुलवाने के लिए कर्मचारी आए थे। साफ सफाई करने के लिए सफाई करने के बाद नाले के ढक्कन को खुला छोड़ दिया था, जिसके कारण एक बच्चा उसी नाले में गिर गया और घायल हो गया। उसके बाद उसी नाले में गाय भी गिर गई और उसकी मौत हो गई। छत्तीस घंटे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी कर्मचारी उस गाय को उठाने नहीं आया। स्थानीय लोगों ने कई बार एमसीडी को कंप्लेंट की, सौ नंबर पर भी कंप्लेंट की, लेकिन ना तो दिल्ली पुलिस आई और ना एमसीडी का कोई कर्मचारी पहुंचा, जबकि स्थानीय लोग पहले ही गंदे पानी की बदबू के कारण परेशान है और गाय के मरने के बाद इसकी बदबू से भी परेशान है। स्थानीय लोगों ने बीजेपी पार्षद सहित पदाधिकारियों के साथ एमसीडी के कर्मचारियों को जिम्मेदार ठहराया और कहा, सबसे बड़ी जिम्मेदारी बीजेपी के पार्षद और उनके नेताओं की है। अब देखना यह है कि इस गाय को उठाने के लिए कर्मचारी कब आते हैं और कब तक स्थानीय लोग इसकी बदबू से परेशान रहेंगे। Jagat News 24 के लिए दिल्ली किराड़ी से अनिल कुमार वर्मा की खास रिपोर्ट।
अंकल जी ना, ए, आप यहीं रहते हैं?
हाँ जी।
अच्छा ये गाय मरी पड़ी है इतनी बदबू फैली पड़ी है तो क्या यहाँ के कर्मचारियों को आपने फ़ोन नहीं किया एमसीडी के कर्मचारी को?
भाई साहब जिन्होंने सीवर खुलवाई थी उनको भी बोला उन्होंने बोला का अभी बुला रहे हैं अभी बुला रहे हैं अभी तक नहीं आए बाबू।
अच्छा।
यहाँ बदबू मार रही है कैसे बच्चे जी में सवेरे सुबह रखा रहा हूँ पाँच बजे से।
अच्छा यहाँ पे गाय तो इस नाले में मरी थी लेकिन वहाँ पर किसने फेंका फिर?
इन्होंने फेंका है होटल वालों ने।
अच्छा। तो अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई?
कोई कार्रवाई नहीं। था, था, थाने को दो बार टेलीफोन कर दिया मैंने।
अच्छा थाने में ही फ़ोन किया आपने?
हाँ करा मैंने।
तो पुलिस ने क्या कहा?
पुलिस गए अब भेज रहे हैं भेज रहे हैं ना कोई कोई बीट ऑफिसर आया ना कोई आया। यहाँ बदबू में मरे जाए बच्चे मरे मैं, मैं भी मर रहा हूँ।
कहना चाहते हैं प्रशासन को।
मैं कहना ये चाहता हूँ निगम में प्रशासन बीजेपी वालों को कुछ सोच के आना चाहिए। तुम केंद्र में भी बैठे हो और इसके बाद यहाँ नगर निगम के अंदर भी है, तुम्हारी आंखों के अंदर जरा सी भी लज्जा बची हो तो बीजेपी की निगम पार्षद है पूनम पाराशर, और यहाँ पर बीजेपी के पदाधिकारी हैं, जिला अध्यक्ष यहाँ पूर्वांचल के लोग यहाँ पर, लेकिन कोई नदारत इस समय किसी को गौ गंगा और गीता की बात नहीं याद आ रही है कि गौ का बच्चा यहाँ मरा पड़ा है छत्तीस घंटे से ज़्यादा, कोई सुनने वाला नहीं है इसको।